हेलो एर्विवान वल्कम टू माई चैनल हेलो फ्रेंज आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इंग्लिश प्रेक्टिस शैशन जिसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ग्रेजुएट, ट्वेल्थ या फिर टैंथ बिल्कुल नहीं, सही सुना आपने बिल्कुल भी नहीं इंग्लिश प्रेक्टिस सैशन के लिए चाहिए बेसिक इंग्लिश ग्रैमर एंड वोकैबलरी और सबसे ज़्यादा जरूरी है प्रेक्टिस इंग्लिश की प्रेक्टिस करते रहे हैं और कुछ दिनों के लिए हिंदी बोलना अवॉइड कीजिए अब आप इंग्लिश की प्रेक्टिस कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ फैंबली मेंबर्स के साथ को वर्कर के साथ या फिर कस्टिमर के से किसी के भी साथ कर सकते हैं जरूरी है प्रेक्टिस जैसे इस सेशन का नाम है इंग्लिश प्रेक्टिस सेशन तो सब से ज़्यादा जरूरी है प्रेक्टिस प्रेक्टिस और प्रेक्टिस बिकर्ज प्रेक्टिस मेंगस त्री अमें Paper So first phrase we have is Thank you so much Thank you so much sentence है इंग्रिश भाषा में तो आप इसका use कर सकते हैं किसी को thank you बोलने में किसी का धन्यवाद करने में जैसे जन्म दिन के तौफे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद Thank you so much for the birthday gift Thank you so much for the birthday gift मुझे घर छोड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद Thank you so much for driving me home मेरा homework करने के लिए धन्यवाद Thank you for doing my homework और Thank you so much for doing my homework इन तीनों टैंसे में हम किसी का आभार प्रकट कर रहे हैं किसी को thank you बोल रहे हैं किसी को धन्यवाद कह रहे हैं तो इस तरह से हम thank you so much का use कर सकते हैं Normally भी हम thank you से कम चला सकते हैं लेकिन अगर आपको और साथ पॉलाइट होना है तो आप पूरा सेंटेंस बोल सकते हैं जैसे Thank you so much for the birthday gift Thank you so much for driving me home और Thank you for doing my homework वरना Thank you भी काफी होता है अब देखते हमारा second phrase We have I really appreciate You can also use this phrase to thank someone आप इसकी फ्रेज की मदद किसी को धन्यवाद कहने के लिए भी कर सकते हैं जैसे मैं वास्तव में आपकी मदद की सरहना करता हूँ I really appreciate your help मतलब मैं आपकी सरहना करता हूँ I really appreciate का मतलब ये होता है या फिर रात का खाना पकाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं वास्तव में इसकी साराना करता हूँ इस तरह से आप तेंक यू सो मच को और तेंक यू को और एक ही सेंटेंस में मिक्स कर सकते हैं जैसे तेंक यू सो मच का मतलब होता है जब आप किसी को धन्यवाद कहना चाते हूं और I really appreciate का भी यूज़ आप किसी को धन्यवाद कहने में कर सकते हैं I really appreciate Now look at the third phrase which is excuse me Excuse me When you need to get through but there's someone blocking your way say excuse me जब आप कहीं जा रहे हो और कहीं आपको जाना है और कोई आपके रास्ते में कि आपके वे को ब्लॉक कर गी खड़ा है तो आप बिना रूट हुए बोल सकते हैं Excuse me और वो परसन समझ जाएगा that you want कि आप वहाँ से हट जाएं आप उनके रास्ते को ब्लॉक ना करें तो वो वहाँ से साइड हो जाएंगी Excuse me का हम यूज इस तरह भी कर सकते हैं So when you need to get through but there's someone blocking here Say excuse me with polite tone You can also say this phrase to politely get someone attention जब आपको किसी party में या फिर किसी occasion पे किसी की attention चाहिए तो आप politely बोल सकते हैं Excuse me और फिर अपनी बात का ये इस तरह से आप दूसरों का attention ले सकते हैं ठीके तो Excuse me का यूज किया जा सकता है किसी की attention लेने के लिए और एक और है जब कोई आपके रास्ते में और आपको कहीं जाना है तो आप politely कहिए Excuse me ये बहुती ज़्यादा polite way होगा कहने का और साथ ही ये root भी नहीं लगेगा और वो इनसान वहाँ से हट जाएगा चलो इसे examples के साथ समझते हैं जरा सुनिए सर आपने अपना बटवा गिरा दिया Excuse me sir You dropped your wallet जरा सुनिए क्या आप जानते हैं कि समय क्या हुआ है Excuse me Do you know what time it is ठीक है? तो इस तरह से आपने किसी का अटेंशन लिया में भी किसी भी चीज़ के लिए जैसे Excuse me sir जरा सुनिए sir आपने अपना बटवा गिरा दिया So whenever you're going through और अब देखते हैं कि किसी ने कोई चीज़ गिरा दी है ठीक है पर किसी का कोई सामान रह गया है तो आप बोल सकते है Excuse me sir You missed something Is this thing belong to you किया ये चीज़ आपकी है ठीक है तो इस तरह आप बात की या फिर conversation स्टार्ट कर सकते है Excuse me sir कहके Second example है जरा सुनिए कि जानते है कि समय क्या हुआ है ठीक है तो अगर आपको कुछ पूँचना है किसी से समय के बारे में और मेभी आप प्लेटफार्म पर है आप पूछा चाते है कि ट्रेन कब आ रही है तो पूँच सकते है Excuse me आप पहरे लगा सकते है sentence की बहुत ज़दा polite लगेगा और साथ में गुद मेनर इंडिकेट कर लेगा ठीक है आप क्या सोचते हैं तो आप इस फ्रेज़ का इस फ्रेज़ कर सकते है आप क्या सोचते है जैसे I'm not sure if we should paint the room yellow or blue What do you think I'm not sure मैं sure नहीं हूँ मुझे की नहीं है कि हमें कमरे को पीला रंग देना चाहिए नीला रंग तुम्हारा क्या विचार है तुम इस पारे में क्या सोचते हो What do you think तो इस तरह से हम What do you think का यूज कर सकते हैं जब हमें किसी का उपीनियन सुना हो ठीक है अगर वो आपको अपना उपीनियन नहीं दे रहा है या आप चाहते हो कि आप वो आपको उपीनियन दे ठीक है तो आप इस फ्रेज का यूज कर सकते हैं बहुती पॉलाइट मेनर में जैसे की इस सेंटेंस में हुआ है I'm not sure if we should paint the room yellow or blue What do you think आपने पहले से पहल की लेकिन बहुती smart way में पहले आपने कहा की that you are confused आप confused हैं आपको पता नहीं कैसे होगा आप इस बारे में क्या सोचते हैं ठीक है I'm not sure I'm not sure नहीं हूँ कि हम कमरे को नीला रंग दे या पीला रंग आपके क्या विचा रहे हैं ठीक है आपने उसे पूछा क्योंकि आप confused हैं आपको नहीं पता आप sure नहीं है कि कौन सा color perfect रहेगा इसलिए आप उनका opinion जाना चाहते हैं उपीनिन सुनना जाते हैं इस तरह से आप यूज कर सकते हैं What do you think का Next phrase How does that sound If you suggest an idea or plan Use this phrase to find out what others think ठीक है तो जब भी How does that sound का भी मतलब What do you think जैसा है काफी similar है What do you think का हम यूज करते हैं किसी का opinion जानने के लिए वही यूज हम यहाँ पर करसे हैं जैसे If you suggest some idea लेकि यहाँ पर क्या होता है कि आप अपना कोई idea suggest करते हो अपना plan suggest करते हो जो अपने बना के रखा है और फिर आप जानना चाहते हो कि आगे वाला इनसान आगे वाला person क्या सोचता है इस idea के बारे में तो अब इस phrase को यूज करो How does the sound इसका मतलब होता है Not grammically यह कैसा रहेगा ठीक है कैसा रहेगा आपको यह कैसा लगता है ठीक है अपने idea suggest किया और आप जानना चाहते हैं कि दूसरे के क्या विचारे हैं उस पर For example हम 6 बजे रात का खाना खा सकते हैं फिर movie के लिए जाते हैं आपको यह कैसा लगते हैं फिर कैसा रहेगा आप जानना चाहते हैं कि आपने जो plan बनाया है कि 6 बजे रात का भोजन करते हैं और फिर movie जाते हैं तो आपको कैसा लगते हैं तो इस तरह से आपने पूछा पहले आपने अपना आइडिया दे दिया ठीक है आपने अपना सजेशन दे दिया प्लैन दे दिया जो आपके पास रेडिया आप पूछना चाहते हैं कि दूसरा जिससे आप बात कर रहे हैं वो इस प्लैन के बारे में क्या सोचता है तो we could have dinner at 6 p.m. and then go to a movie how does that sound okay चलो संगीत खेलने के लिए या संगीत बजाने के लिए एक बैंड किराए पर रखते हैं और Brent समारों की तस्वीर ले सकता है कैसा रहेगा let's hire a band to play music and Brent can photograph the event how does that sound okay I think this is very clear now कि हम कैसे how does that sound का use कर सकते हैं now we have other phrase as well which is that sounds great अब अगर आपको जवाब देना है अगर किसी ने आप से पूंचा है how does that sound तो अगर वो आपको idea अच्छा लगता है तो आप बोल सकते है that sounds great that sound fantastic okay का मतलब होता है यह सच में अच्छा रहेगा यह सच में बहुत अच्छा idea है इस मतलब में आप इसका use कर सकते that sounds great for example my mom is baking cookies this afternoon they could go to my house and eat some how does this sound ठीक है तो अगर किसी ने आप से पूछा है कि मेरी mom the fair में cookies बेक कर रही है okay और तो हम हमारी घर जा सकते हैं कुछ खा सकते हैं आपको कैसा रहेगा यह प्लैन कैसा लगता है अगर आप से question पूछे तो आप कह सकते हो that sounds great यह सच में अच्छा प्लैन है the sound fantastic यह सच में अच्छा रहेगा ठीक है तो इस meaning में आप इसका यूस कर सकते हैं that sounds great को that sound fantastic से भी replace कर सकते हैं क्योंकि more often जादा अच्छा लगेगा बोलने में that sounds fantastic next phrase we have never mind you can also use never mind to mean it doesn't matter or just forget it never mind का मतलब अब इस तरह से use कर सकते हैं कि कोई बात नहीं और यह फे से भूल जाओ never mind in these situations say it with a smile in a positive sound never mind का मतलब ही होता है कि चलो कोई बात नहीं just forget it भूल जाओ इस बात को it doesn't matter और इसको जब आप बोलो ठीके तो बहुती positive और polite tone के साथ बोलो ठीके बहुती अच्छी tone के साथ बहुती polite tone के साथ अगर आप इसको थोड़ा धीरे कहेंगे और low tone के साथ कहेंगे तो इसका मतलब है कि आप बहुत जादा परिशान है और आप बहुत जादा दुखी है जि जैसे अगर किसी ने आपकी ड्रेस के ऊपर कॉफी गिरा दी है और वो आपसे सॉरी बोल रहे हैं तब बोल सकते हैं नेवर माइंट इसको भूल जाएए कोई बात नहीं इसको बहुत ही पॉजिटिव टोन के साथ कहना होगा नहीं तो अगर आप इसे लो टोन के साथ या फिर धीरे कहेंगे तो सामने वाले परसन समझ सकता है कि आपको बुरा लगया या फिर आप इस बात से बहुत जादा अपसेट है या आपको बहुत जादा बदर हुआ है तो इस तरह से आप never mind का use कर सकते हैं never mind का use देखते हैं कुछ examples के साथ तो फर्स्ट example we have is क्या आप आप आज किराने की दुकान पर जा रहे हैं अगर आपसे किसी ने पूछा है तो या फिर आपने किसी से पूछा है क्या आप किराने की दुकान पर जा रहे हैं लेकिन अगर जवाव मिले नहीं लेकिन क्यों आपको कुछ चाहिए no I'm not but why do you need something तो आप पो सकते हैं ओ कोई बात नहीं मैं कल चला जाओंगा it's okay oh never mind it's okay I'll go tomorrow ठीक है तो इस तरह से आप काफी flow के साथ यूज कर सकते हैं never mind का जिसका मतलब होता है कोई बात नहीं it doesn't matter just forget it अब उन फ्रेजेस को परदें जो first time greeting में यूज आ सकते हैं so first we have hi I am फिर आप अपना नाम बोलिये so here is an informal greeting you can use when you meet new friends तो यह बहुत ही जादा अनुपचारिक वे है किसी को greet कहने का किसी को hello बोलने का जब आप new friends से मिलते हैं अगर आप अपने नाम बता चुके हैं और सामने वाला इनसान सामने वाला person आपको अपना नाम नहीं बताता है तो आप पूंच सकते हैं and you and what's your name और आपका और आपका नाम क्या है ठीक है so let's look at with example so अगर बोल सकते हैं hi I'm Shania I'm in school में नहीं हूँ hi I'm Shania I'm new to this school तो maybe आपके school में first day है maybe आपके campus में first day है तब बोल सकते हैं hi I'm Shania maybe जो भी आपको नाम है hi I'm Shreta I'm new to this school ठीक है और second है अगर आप अपने new friends से मिलते हैं तो आप बोल सकते है hi I'm Rebecca hi I'm Rebecca और आप and you and you का मतलब है कि आप उनसे उनका नाम जानना चाहते हो ठीक है hi I'm Rebecca and you second phrase nice to meet you after you learn each other's name it's polite to say this phrase nice to meet you का मतलब हो होता है आप से मिलकर अच्छा लगा ठीक है आप से मिलकर खुशी हुई अब आप ने अगर दोनों के नाम पता है जैसे आप first time मीट हुए आपने पूछ लिया hi my name is Rebecca and you और उसनों ने भी अपना नाम बता दिया उसके बाद आप इस phrase को कह सकते है बहुत ही जाद़ पुलाइट लगता है जैसे कि आपको उनसे मिलकर खुशी हुई जैसे hi Rebecca मैं अजय हूँ hi Rebecca I'm अजय आप बोल सकते हैं तुमसे मिलकर अच्छा लगा अजय nice to meet you अजय और इसका जवाब हो सकता है same here or nice to meet you too जैसे मुझे भी आप से मिलकर अच्छा लगा मुझे भी तुमसे मिलकर अच्छा लगा ठीक है तो जब आप एक दूसरे का नाम जानते हैं तो यह बहुत ही पुलाइट वे है कहने का कि आप से मिलकर अच्छा लगा और जिसका जवाब हो सकता है nice to meet you too ओकी next phrase we have where are you from ask this question to find out which country city town someone is from you answer this question with I am from ठीक है तो इसका मतलब होता है आप कहां से है आप इस question को पूछ यह जब आप जानना चाहते है कि कोई किस देश से है कि शहर से है कि इसका टाउन से है और इसका जवाब हो सकता है I am from और फिर उस जगर का नाम जैसे nice to meet you अजय so where are you from आप से मिलकर अच्छा लगा अजय तो आप कहां से है where are you from अब इसका जवाब हो सकता है I am from Shrinagar और मैं भी कोई भी शहर हो लेकिन इसके starting phrase क्या होगा I am from I am from Shrinagar मैं Shrinagar से हूँ अगर आप भी जाना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं and you what do you do आप क्या करते हैं most adults ask each other this question when they meet it literally means what do you do for living तो काफी बड़े लोग इसे पूछते हैं जब वो एक दूसर से मिलते हैं और इसका मतलब होता है कि आप जीने के लिए करते हैं मतलब आपकी जाब क्या है so what's your job की जगे आप पूछ सकते है what do you do जिसका भी मतलब वही होता है कि आप क्या करते है आपकी जाब क्या है आप जीने के लिए क्या करते है for example आप क्या करते हैं Rebecca रिबिका, तो जिसका आसर हो सकता है कुछ भी जो भी आपका प्रिफेस्चन हो आप उसे शकते हैं जो भी आपको प्रोफेशन हो आप बोल सकते हैं जैसे , I work at university as a financial specialist मैं एक विशय शकल ने मा काम करती हैं this is how we can use it, okay जाव काफी डिफर्टेन्स हो सकते हैं आपको क्या करना पसंद है तो जो पहले वाक्य था जब पहला फ्रेज था वो था वो तो अप क्या करते हैं और दूसरा है आपको क्या करना पसंद है आप क्या करना पसंद करते हैं जिसका मतलब होता है कि आपको खाली समय में क्या करना पसंद है Instead of asking for someone's job title, prefer to ask what they enjoy doing. पूछने से ज़्यादा आप उनसे ये पूछें कि उन्हें क्या करना पसंद हैं मतलब उनकी habits क्या हैं क्योंकि इनके response इनके answer काफी ज्यादा interesting होते हैं तो आपको किसी का job title पूछने से अच्छा है आप उनसे पूछें क्योंने खाली समय में क्या करना पसंद है For example Rebecca, आप अपने खाली समय में क्या करना पसंद करती है So Rebecca, what do you like to do in your free time? तो जिसका answer, जिसके response काफी different हो सकते हैं जो आपको करना पसंद हो वो आप लिख सकते हैं जैसी हाँ पर है I love to read and listen music I also love cooking मुझे मैं पढ़ने और संगीत सुना पसंद करती हूं और मुझे खाना बनाना भी बहुत पसंद है I love to read and listen music I also love cooking तो इनके answer बहुत जदे interesting, बहुत जदे enjoyable हो सकते हैं तो इस हो भी उसे तो फॉन नम्बर का है If you want to keep in contact with someone you just met and ask the question to find out their phone number You can replace phone number with email address if you want to know their email address तो अगर आप किसी से जिसे मिले हैं पहली बार अगर उसे contact में रहना चाहते हैं उनसे संपर्क में रहना चाहते हैं तो आप इस question को पूँच सकते हैं Ask this question उनने जानने के लिए उनका phone number क्या है आप phone number की जगे email address भी पूँच सकते है अगर आपको उनका email address पूँचना है तो ठीक है So what's your phone number आपका phone number क्या है इसका phrase, इसका use का अब होता है जिससे आप अभी अभी मिले हो जिससे आप पहली बार मिले हो ठीक है या फिर अगर आपके पास किसी का number नहीं और मेभी आप इसे जानते है तो भी आप इसे पूच सकते हो What's your phone number What is your phone number So for example आप से दुबारा मिलकर अच्छा लगेगा आपका phone number क्या है देखिए सबसे पहले हमने किस तरह का environment बनाया मतलब वो चाहते हैं कि आप से दुबारा मिलना ठीक है वो आप से चाहते हैं कि आप दुबारा मिलें आप से मिलकर अच्छा लगा और दुबारा भी उनसे मिलकर अच्छा लगेगा फिर उना ने पुछा आपका phone number क्या है आप से दुबारा मिलकर अच्छा लगेगा आपका phone number क्या है या फिर what's your phone number की जगह पूछ सकते हैं कैना get your phone number क्या मुझे आपका phone number मिल सकता है Can I get your phone number यह भी बहुत अच्छा रगता है सुने में तो आप किसी को भी यूज कर सकते हैं and you will do next phrase How can I help you मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ या कर सकता हूँ so this is used to ask if you need something or if you have any business if you work in customer care services you'll use this phrase a lot it's also a common phrase when answering the phone तो इस फ्रेज के यूज कर सकते हो अगर आपको चाहिए किसी को कुछ चाहिए ठीके पूछने के लिए जैसे आप किसी दूसरे person को देखते हो तो आप उसे पूछ सकते हो कि आपको कुछ चाहिए in context कि आपको कोई business है अगर नहीं है तो आप यहाँ पर क्या कर रहे है कुछ इस तरह से पूछने के लिए अगर आप customer services में work करते हैं तो आप इस phrase को बहुत ज़ादा इस्तमाल करते है और यह बहुत ज़ादा common है ठीके जब भी answer करो फोन को यह बहुत ज़ादा common होता है how can I help you मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ मतलब आप पूछना चाहते हो कि आपको कुछ चाहिए ठीके फोर एक्जेंपल फोन पर hello this is Rebecca speaking hello मैं Rebecca बोल रही हूँ how can I help you मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ ठीके तो इसका मतलब यहाँ पर सिर्फ यह ही है कि hello मैं Rebecca बोल रही हूँ आपकी मैं कैसे मदद कर सकती हूँ आपको कुछ काम है ठीके आपने फोन डाइल करने का क्या परपस था ठीके अगर आपको कुछ चाहिए तो बताइए ठीके so this is how we use how can I help you मैं आपको कैसे मदद कर सकती हूँ मुझे लगता है कि आपको अभी तक इसका यूस समझ में आगया होगा कि कहां कहां पर हम इसका यूस करते है किस किस कॉंटेक्स में करते है इसका मतलब क्या होता है ठीके Well, this is the end of the video if you like then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this